और एक बड़ी खबर आपको बता दें, अब से कुछ देर पहले rahul gandhi सदैव अटल पहुँचे, वहाँ पर Atal Bihari Vajpayee को श्रद्धांजलि उन्होंने दी। इस बीच Congress नेता Gaurav Pandhi के एक बयान को लेकर विवाद छिड़ा है। rahul gandhi ने Atal Bihari Vajpayee को श्रद्धांजलि दी। Congress नेता Gaurav Pandhi का अटल पर विवादित बयान भी सामने आया, जिसको लेकर बीजेपी आक्रामक है। अटल ने भारत छोड़ो आंदोलन का बहिष्कार किया। Gaurav Pandhi की तरफ से ये विवादित बयान Atal Bihari Vajpayee को लेकर दिया गया। अटल के लिए सम्मान है तो पांधी को निकाले Congress, ऐसी मांग बीजेपी की तरफ से की जा रही है।
Gaurav Pandhi उनके जो एक नेता है, जो rahul gandhi के करीबी माने जाते हैं, उनके द्वारा जो अपशब्द और अपमानजनक बातें स्वर्गीय Atal Bihari Vajpayee जी के बारे में बोली है, वो उनके मानसिकता को दर्शाता है। Congress पार्टी कभी भी हजम नहीं कर पाती है कि ऐसे आदर्श नेता जो भारत की संस्कृति से पले बढ़े हैं और जो भारत के लिए योगदान करते हैं, और इसीलिए चाहे वो वीर सावरकर जी हो और उनके योगदान को कम करके आंकना हो, उनको अपमानित करना हो, चाहे वो आम्बेडकर जी हो, चाहे वो सरदार पटेल जी हो, या अगर आप कंटेम्प्रेरी भारत की बात करें तो Atal Bihari Vajpayee जी के योगदान को कम करके आंकने के लिए और उनको अपमानित करने के लिए इस प्रकार का एक हमला करवाया गया है। और अगर ये Congress पार्टी की मानसिकता नहीं है तो उन्हें तुरंत प्रभाव से इसके लिए माफी मांगनी चाहिए।